हर्याना के खरखोंदा की रेली में मुख्यमंत्री मनुहरलाल खटर की तरफ से कॉंग्रेस की अंत्री मध्यक्ष सोनिया गांधी पर की गई टिपणी पर कॉंग्रेस ने कड़ी आपत्ती जताई कॉंग्रेस ने सीएम खटर के बयान की कड़ी निंदा करते हुए माफी की मांग की पतादे चुनावी जनसभा में सीएम मनोहर लाल खटर ने सोनिया गांधी पर आपत्ती जनक टिपड़ी कर दी थी ये लोग सारे देश में लगे घूमने के कॉंग्रेस के अंदर कोई एक राष्ट्रिय दक्ष मिल जाए इनको नेशनल प्रेजिने इत्थासा मिल जाए डूढ़ते हैं तीन मने बता दिये और तीन मने बाद कौन बढ़ा कौन बढ़ा कौन बढ़ा सोनिया गांधी फिर वही परिवार के खोदा भाड नेशनल बढ़ा के इसी बयान के बाद सियासत करमा गए और एक के बाद एक कौंग्रेस के नेता उन पर हमलावर होते चले गए खटर के बाद महिला कौंग्रेस के अध्यक्ष शुश्मीता देव ने सीम खटर के बयान को असंसदिय बताये तो वह नहीं हरियाना प्रदेश कौंग्रेस अध्यक्ष कुमारी शेलजा ने कहा कि खटर की भद्धी टिपणी से उनकी मानसिक्ता और नागरिक्ता का पता चलता है इसले ही प्रदेश में महिला सुरक्षा के इतने बुरे हाला थे महिलाओं के प्रती अभद्र भाशा का प्रियोग करना मानिय मुख्य मंतरी मनोहर लाल जी आपके लिए कोई नई बात नहीं है लेकिन अभी आपने जो मानिया श्रिमती सोनिया गांधी जी के प्रती जो ओच्छी टिपनी की है उससे उनके लिए नहीं आपने पूरे नारी समाज का एक घोर अपमान किया है आप जैसी मानसिक्ता के कारण ही आज हर्याना क्राइम कैपिटल कहलाने लगा है महरास्ट कॉंग्रेस के कारेकारी अध्यक्ष नितिन राउत ने भी खटर के लिए अपत्ती जनक शब्दों का इस्तमाल किया है पहली बात तो जो हर्याना के मुख्य मंतरी है वो खटर नहीं वो खचर है और उनको इस प्रकार का बयान देना अगर है तो बयान उन्होंने मोदी जी के बारे में लोग समझ रहे कि मोदी जी बहुत अच्छा आर्थिक उन्नति करेंगे देश की देश का विकास करेंगे द लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं है तो खुदा पार्टी कॉंग्रेस ने माफी मांगो खटर हैश्टेग का प्रियोग करते हुए एक के बाद एक लगातार ट्वीट करते हुए मनोहरलाल खटर और भाजपा पर हमला बोला वीडियो डेस्क अमरुजाला.डॉट कॉं अमरुजाला ग्रुप का मीडिया स्कूल दा आरोहन मीडिया स्कूल यानि टैम्स दे रहा है सुनेहरा मौका एक साल के डिजिटल कोर्स में सीखी पत्रुका दिता कोर्स में सफल हुए छास्रों को मिलेगा प्लेस्मेंट झाल